हलो मै व्यूटुफूल यूटूब फैमले नमस्ति राधी राधी हैं मैं पिंगी फैर्सन बुटिंग में आप सभी का स्वागत करती हूँ फ्रेंस आज में बनाने जा रहे हूँ सिक्रेट पैंट की कटिंग बताने जा रहे हूँ तो चलते देख लेते हैं फ्रेंस सबसे पहले मैं इसकेल की सहाजता से नीचे माप करूँगी यह सीधा निसान लगाऊंगी फ्रेंस इसके बाद धाई इंचू पर निसान लगाएंगे ठीक है फ्रेंस अब हम लेंगे अपनी लंबाई तो लंबाई है हमारी 34 तैयार तो हमको 33 लेना होगा एक इंच कम क्यूंकि एक इंच की हम बैल्ट लगाने वाले हैं ठीक है मेजर्मेंट देख लिजे फ्रेंस लंबाई 34 और थाई थाई है हमारी फ्रेंस 22 इंच ठीक है इसके बाद महरी है फ्रेंस हमारी 6 इंच बॉटम जिसे हम बॉटम बोलते हैं महरी है 6 इंच ठीक है फ्रेंस फ्रेंस देख लिजे हमको सबसे पहले स्केल की सायता से इस तरीके से माक कर देना है ठीक है यह माक करेंगे इसके बाद यह जहां से माक की है वहां से हमको नापना है अपनी कमर कर निसान ठीक है फ्रेंस तो फ्रेंस कमर है इसका 32 इंच तो 32 का चौथा पाट होगा 8 इंच ठीक है फ्रेंस 32 का चौथा पाट कर लीजे तो 8 इंच आएगा देखे फ्रेंस तरीके से आप लोग कारशकते हैं तो 8 इंच आएगा और 2 प्लस हम कर देंगे इसमें एक इंच का डाट लगेगा एक एक आदा आदा इंच दबाओ मिर जाएगा ठीक है फ्रेंस अब हम लेंगे थाई थाई है हमारी 22 तो 22 का एक चाथाई करेंगे एक करेंगे 22 का एक भाग निकालेंगे तो आ जाएगा 11 ठीक है फ्रेंस 11 का डबल होगा 22 ठीक है इस तरीके से हमें मिला देना है अब ग्यारा का हमको करना है आधा ठीक है फ्रेंस औधा कर दी है अब दिखेए फ्रेंस साड़े च्छैक है पूरा एक किनार तक मांक करके भाग पूरा देख लिजर इस तरीके से हमको एक सेंटर का मांक कर लेना है और स्केंड की साहाता से औपर तक इसका चौक से सेंटर को मिला देना है देख लिजी इसी प्रकारशे इसके बाद महरी हमारी छे है तो तीन इंच उस तरफ और तीन इंच इस तरफ ठीक है सेंटर पाट के तीन इंच उस तरफ तीन इंच इस तरफ लेकर हमको इस तरीके से देखे फ्रेंस मिला देना है इस तरीके से इसी प्रकार से स्केल को उल्टा करके देखे फ्रेंस यहां हम धाई इंच दो इंच सोरी अंदर करेंगे ठीक है और इसको उपर जाके इसे मिला देंगे फ्रेंस ऐसा करना जरूरी है इसमें फिटिंग अच्छी आती है फ्रेंस इसके बाद देखे इस तरीके से हमको करना है और ऐसे चॉक से मिला देना है ठीक है फ्रेंस इस तरीके से इधर हम थोड़ा सा तीर्चा कर देंगे ताकि मुड़ने में ठीक आता है मुड़ जाता है फिर आराम से हाँ तो फ्रेंस देखिए हमारी मार्किंग हो चुकी है अब आप कटिंग कर लीजे इस तरीके से आप कटिंग कर लीजे फ्रेंस प्रेंस यहां हम एक डाट डालेंगे प्लेट डालेंगे सॉरी देखिए तो वो साड़े चार इंच तक डालेंगे आदा-ादा इंच की प्लेट होगी ठीक है प्रेंस जो हम बढ़ा है थे वो यहां कवर हो जाएगी ठीक है ना और यहां से कट कर दीजिए ठीक है हलकासा आदा इंच नीचे को जाकर फिर हमको कट कर देना है ठीक है इस प्रकार से आप कट कर दीजिए फ्रेंस देखिए कट हो चुका है फ्रेंस हमको इस तरब का भी पल्ला नहीं काटना है यह हमारा फ्रेंट भाग कट चुका है अब चलते हैं फ्रेंस नेस्ट पार्ट की तरब कट कपड़े को हमने बिचा लिया है और फ्रेंट पार्ट को उपर ऐसे रख दिया है इसे प्रकार आप लोग भी मिला कर रख दीजिएगा देखे फ्रेंस हमको बैक पार्ट में सिर्फ एक ही मारकिंग करनी है देखे इतना ही फर्क है दो इंच हमको बढ़ा देना है यहाँ भी हमको उपर की तरब दो इनच लेना है ताकि बैठने उठने में कोई दिक्कत ना आए ठीक है फ्रेंस अब स्केल के साहेता से यहां से हमको यहां से भी हमको दो इंच लेना होगा आगे की तरफ अब हम इसको ऐसे मिला देंगे ठीक है फ्रेंस ठीक है और ये भी हम वहां से इसमें अटेच करतेंगे फ्रेंस हमको बैक पला थोड़ा सा उठाके काटना होता है क्योंकि जब हम बैठते हैं तो इसमें खिचाओ नहीं आएगा ठीक है अगर जिसका ज्यादा है भी है मतलब हिप ज्यादा है भी है तो इसमें हम तीन इंच उठाके काटते हैं ठीक है इसके बाद दो इंच से बैक पाट में करना है और वाग की सब ठीक है देखिए ऐसे ही करना है पस आराम से कट कर दीजे फ्रेंज बहुत ही प्रेंट की बहुत ही इजी कटिंग है फ्रेंज दीजे फ्रेंज अगर आपको इसमें काटने में कोई भी कॉस्चन है आप मुझे सकते हैं कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको आप मुझे सकते हैं मैं आपको जवाब जरूर दूँगे friends देखिए जो छोटे creator होते हैं वो आपको जवाब जरूर देंगे बड़े creator जवाब नहीं देते हैं उनको अपनी ही पढ़ी रहती है friends ठीक है तो हमने channel बनाया ही इसलिए है देखिए friends इस तरफ से भी ऐसे ही cutting कर देनी है नीचे तक ठीक है last में हम इसको काटने हैं दोनों भाग को ठीक है friends देखिए cutting बहुत तरीके का होता है हर कोई बताता है लेकिन मेरा यह है कि जो सच मैं कुछ करना चाहता है अपनी से सिलाई को सीखना चाहता है वो मेरे से जुड़े और सीखे friends मैं एक एक बात आप के साथ share करूंगी किसी को दिक्कत आती है वो मुझसे पूछ सकता है मैं जवाब जरूर दूंगी friends ठीक है यहाँ पर cut लगा लिए है friends देखे friends हमारी cutting आसान तरीके से हो चुकी है friends आसा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो share कीजेगा subscribe कीजेगा और like कीजेगा friends इसका stitching part next video में आप सभी को मिलेगा कि pen की सिलाई कैसे की जाती है full video मिलेगा next part में thank you